संपत्ती कर वसूली में निकला नगन निगम का राजश अमला सहर के आधा दर्जन सदिक वेपारिक प्रतिष्ठान को किया गया सील आपको बता दें कि संपत्ती कर न जमा करने वालों के खिलाफ निगम अमले द्वारा अब सक्ती भी भरती जा रही है बुद्वार को संपत्ती कर न जमा करने पर कॉंपलेक्स सहित आदा दर्जन दुकानों पर सीच की कारवाई की गई है निगम अमले द्वारा की गई इस कारवाई में अन्य बकायदारों में हड़कम किस्तिती निर्मित है बता दें कि शहर में करीब 2 सेकड़ा से अधिक संपत्ती कर बकायदार हैं जिन से वसूली होनी है फिलाल संपत्ती कर जमा करने वाले बकायदारों को निगम अयुक्त द्वारा नोटिस देकर सूसित भी किया जा रहा है उसके बावजूद बकायदारों पर कोई परक नहीं पड़ रहा है ऐसे बकायदारों को निगम अमले द्वारा चिन्नित किया जा रहा है और उनके खिलाव सीच की कारवाई भी की जा रही है आपको बता दें कि नगर निगम अयुक्त की निर्देशन पर राजस विवाग के दोरा इस समय संपत्ति कर वसूली की मुहिम को तेज किया गया है पताया जा रहा है कि मार्च माह आने से पहले राजस वसूली का टारगेट पूरा करने के लिए निर्देश यारी किये गये थे जिसके बाद राजस दल्ज शहर में वसूली की दोरान राजस न चुकाने की स्थिती में दुकानों को भी सील कर रहा है उक्त कारवाई में राजस्वधिकारी, रावेंद सिंग, सहयक आयुक्त दीपक पटेल, राजस निरेक छट निला इस्चतुरवेदी सहित अन्य कर्मचारी उपस्तित रहे प्रस्तुत है राजस्वधिकारी रावेंद सिंग से प्राप्त जानकारी के अंस संपत दिगर पकाया है हमारा इनको रोटिस दे जारी करंचारी हमारे रोज आ रहे हैं लेकिन दूरा कोई सुनवाई नहीं की जारी थी तो आज हम लोगों ने इसको सीज कर दिया कि भाई यह सीज कर वाई आगे भी चलेगी निरंतर जारी रहेगी अभी कॉंप्लेक्स को भी सीज किया गया है कॉंसा कॉंप्लेक्स को आपने सीज किया है जोन नमबर चार में चार बार नमबर 26 में राभेन सिंग